हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel jobs in shorts पे। हमेशा की तरह आज मैं फिर से आपके लिए एक नई vacancy की जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि हमारे पास निकल कर आई है steel authority of India limited की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, ये vacancy है SAIL Recruitment 2022, जिसे कि दो सौ उनसठ Attendant और Technician और Assistant Manager पोस्ट के लिए जारी किया गया है। सैलरी की बात किया दोस्तों तो ये आपको पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये से लेकर दो लाख चालीस हज़ार रुपये पर मंथ तक की मिल जाएगी, जबकि जॉब लोकेशन आपका भिलाई छत्तीसगढ़, चंद्रपुर महाराष्ट्र और सेलम तमिलनाडु रखा गया है। अगर बात कर ले इस फॉर्म का आवेदन करने के लिए अप्लाई मोड क्या है, तो इसे कंप्लीटली ऑनलाइन रखा गया है दोस्तों। तो आइए दोस्तों, बिना देर के इस vacancy के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब करें, साथ ही इस वीडियो को पूरा देखें और लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं पोस्ट वाइज vacancy डिटेल्स की। तो सीनियर कंसल्टेंट के लिए दो, कंसल्टेंट के लिए आठ, मेडिकल ऑफिसर के लिए पाँच, मैनेजर के लिए छः, डिप्टी मैनेजर के लिए दो, Assistant Manager के लिए बाईस, माइंस फोरमैन के लिए सोलह, सर्वेयर के लिए चार, ऑपरेटर एंड Technician के लिए आठ, माइनिंग मेट के लिए सत्रह, ब्लास्टर के लिए सत्रह, operator and technician boiler operation S three के लिए तैंतालीस, operator and technician boiler operation S one के लिए तेईस, ऑपरेटर एंड Technician ट्रेनिंग के लिए चौबीस, Attendant एंड Technician ट्रेनिंग के लिए चौवन, वहीं fireman and fire engine driver training के लिए आठ पोस्ट है। अगर बात कर ले एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो जिन कैंडिडेट्स ने क्लास टेंथ पास कर रखा है या फिर आईटीआई या डिप्लोमा, बी या बीटेक, एमबीबीएस, एमएससी, एमसीएच, डीएम या डीएनबी या पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री या डिप्लोमा कर रखा है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर पोस्ट वाइज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो इसे दोस्तों आप इस वीडियो को पॉज करके आसानी से देख सकते हो। अगर बात कर ले सैलरी डिटेल्स की पोस्ट वाइज, तो सीनियर कंसल्टेंट को मिल जाएगी नब्बे हज़ार रुपये से लेकर दो लाख चालीस हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। कंसल्टेंट को मिल जाएगी अस्सी हज़ार रुपये से लेकर दो लाख बीस हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। मेडिकल ऑफिसर को मिल जाएगी पचास हज़ार रुपये से लेकर एक लाख साठ हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। मैनेजर को मिल जाएगी अस्सी हज़ार रुपये से लेकर दो लाख बीस हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। डिप्टी मैनेजर को मिल जाएगी सत्तर हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये पर मंथ तक की सैलरी। Assistant Manager को मिल जाएगी पचास हज़ार रुपये से लेकर एक लाख साठ हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। जबकि माइंस फोरमैन, सर्वेयर और operator and technician electrical supervisor को छब्बीस हज़ार छः सौ रुपये से लेकर अड़तीस हज़ार नौ सौ बीस रुपये पर मंथ तक की सैलरी मिल जाएगी। वहीं अगर बात करें mining mate, blaster, operator and technician post के लिए, Attendant और Technician पोस्ट के लिए, साथ ही fireman and fire engine driver training के लिए, तो आपको मिल जाएगी पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये से लेकर पैंतीस हज़ार सत्तर रुपये पर मंथ तक की सैलरी। अगर एज लिमिट यानी आयु सीमा की बात की जाए तो कैंडिडेट की अधिकतम उम्र चौवालीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए एक जनवरी दो हज़ार बाईस से पहले तक। वहीं अगर पोस्ट वाइज आयु सीमा की बात की जाए तो सीनियर कंसल्टेंट और कंसल्टेंट के लिए जिन कैंडिडेट्स की उम्र चौवालीस वर्ष या उससे कम है वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। मेडिकल ऑफिसर के लिए चौंतीस वर्ष या उससे कम के लोग, मैनेजर पोस्ट के लिए पैंतीस वर्ष या उससे कम के लोग, डिप्टी मैनेजर के लिए चौंतीस वर्ष या उससे कम आयु के लोग, Assistant Manager के लिए तीस वर्ष या उससे कम आयु के लोग अप्लाई कर पाएंगे दोस्तों। वहीं बात करें अगर mines foreman, surveyor, operator and technician post, mining mate और ब्लास्टर के लिए, तो इनके लिए जिन कैंडिडेट्स की उम्र अट्ठाईस वर्ष से कम है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे।
वहीं अगर बात कर ले operator and technician boiler operation S three के लिए, तो जिन कैंडिडेट्स की उम्र तीस वर्ष या उससे कम है वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर बात कर ले operator and technician boiler operation S one, operator and technician trainee, attendant and technician trainee, fireman and fire engine driver training के लिए जिन कैंडिडेट्स की उम्र अट्ठाईस वर्ष या उससे कम है वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर एज रिलैक्सेशन की बात करें तो ओबीसी कैंडिडेट्स को तीन साल तक का, एससी st कैंडिडेट्स को पाँच साल तक का, जबकि पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को दस साल तक का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर बात की एप्लीकेशन फ़ी की, तो ई वन ग्रेड पोस्ट के लिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को पे करने होंगे सात सौ रुपये, जबकि एससी st, पीडब्ल्यूडी और ईएसएम कैंडिडेट को पे करने होंगे मात्र दो सौ रुपये। वहीं मोड ऑफ पेमेंट दोस्तों कंप्लीटली ऑनलाइन होगा। अगर एस थ्री ग्रेड पोस्ट की बात की जाए तो इसके लिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को पे करने होंगे पाँच सौ रुपये, जबकि एससी st, पीडब्ल्यूडी और ईएसएम कैंडिडेट को देने होंगे एक सौ पचास रुपये। इसके लिए भी मोड ऑफ पेमेंट दोस्तों कंप्लीटली ऑनलाइन है। अगर बात करें एस वन ग्रेड पोस्ट के लिए तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को देने होंगे तीन सौ रुपये, जबकि एससी st, पीडब्ल्यूडी और ईएसएम कैंडिडेट को देने होंगे एक सौ रुपये। इसके लिए मोड ऑफ पेमेंट दोस्तों ऑनलाइन ही है। सिलेक्शन प्रोसेस रिटन टेस्ट और इंटरव्यू पे बेस्ड होगा दोस्तों। और अगर अंत में बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो ये फॉर्म भरने की प्रक्रिया छब्बीस नवंबर दो हज़ार बाईस से स्टार्ट होगी, जो कि सत्रह दिसंबर दो हज़ार बाईस तक चलेगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस शॉर्ट वीडियो में आपको इस vacancy से रिलेटेड सारी जानकारी अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है या फिर कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं दोस्तों, इस vacancy से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट लिंक्स है वो सारे आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस पर क्लिक करके आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो और अपने फॉर्म के लिए आवेदन करना भी स्टार्ट कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप हमारे youtube चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आप हमसे पहले से ही जुड़े हुए हैं तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। तो फिर मिलता हूँ दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई vacancy की जानकारी लेकर। जय हिंद।